C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है ये श्रिंखला गोंचाय शायरी इस श्रिंखला की अंतरगत आईए सुनते हैं ये कारेकरम मुईन एहसन जजबी मुईन एहसन जजबी मुईन एहसन नाम जजबी तखल्स था मुबारकपुर जिला आजमगर में पैदा हुए जहांसी, लखनव, आगरा और दहली में तालीम हासिल की एमे पास करने के बाद बगर्ज मुलाजमत मुख्तलिफ शहरों में रहने का मौका मिला बहसियत उर्दू उस्ताद शुबाए उर्दू मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगर से वाबस्ता हुए और वहीं से सुबक दूश होकर अलीगर में ही मुस्तकिल सकूनत इख्तियार कर ली शायरी का शौक बच्पन से था फिरोजा, सुखन मुख्तसर और गुदाज शब शेरी मजमुए शाय हो चुके हैं हाली का सियासी शओर उनका तहकीकी मकाला है उनका शुमार मुम्तास तरकी पसंद शायरों में होता है इकबाल एजास, गालिब एवार्ड, मीर अकादमी लखनव और यूपी अर्दू अकादमी के अलावा दीगर कई इनामात औ एजाजाजात उन्हीं मिल चुके हैं उनका इंतिकाल अलीगर में हुआ और वहीं तत्फीन आमल में आई अब पेश है मुईन एहसन जजबी की घजल मरने की दुआएं क्यों मागूं जीने की तमन्ना कौन करे ये दुनिया हो या वो दुनिया अब ख्वाहिशे दुनिया कौन करे जब किष्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी अब ऐसी शिकस्ता किष्टी पर साहिल की तमन्ना कौन करे जो आग लगाई थी तुमने उसको तो बुझाया अशको ने जो आग लगाई थी तुमने उसको तो बुझाया अशको ने जो अशको ने भड़काई है उस आग को थंडा कौन करे दुनिया ने हमें छोड़ा जस्बी हम छोड़ न दें क्यों दुनिया को दुनिया को समझ कर बैठे है अब दुनिया दुनिया कौन करे दुनिया को समझ कर बैठे है अब दुनिया दुनिया कौन करे सवालों के जवाब लिखिए सवाल नमबर एक मतले में शायर ने अपनी किस कैफियत का इजहार किया है सवाल नमबर दो अश्कों की आख से शायर की क्या मुराद है सवाल नमबर तीन दर्जे जील शेर का मफूम वाज़ कीजिए जब किष्टी साबितो सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी अब ऐसी शिकस्ता किष्टी पर साहिल की तमन्ना कौन करे मुईन एहसन जजबी अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम कलाकार परवेज गोहर और शमायला परवेज संगीतकार हर्भजन सिंग गायन स्वर मेघा धुनियंकन बटिल्यंगलिंडो और शानु मुक्सीम निर्मान सहयोग तनु गुप्ता निर्मान निर्देशन तथा ध्वनिसंपादन वंदिना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत